हेलो दोस्तों, हमारे चैनल AYURVEDIC TIPS में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको डायबिटीज़ के लिए Amla का एक आयुर्वेदिक प्रयोग बताने जा रहा हूँ कि आप किस तरह से डायबिटीज़ में आंवले को अपनाकर डायबिटीज़ के रोग से मुक्ति पा सकते हो। बताने से पहले दोस्तों, मैं आप सभी से गुजारिश करना चाहूँगा, यदि आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आज ही से सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं वो आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं उस आयुर्वेदिक प्रयोग के बारे में। दोस्तों, आंवले का आयुर्वेद में बहुत महत्व है। Amla का अनेकों तरह से आयुर्वेद में प्रयोग किया जाता है और हर तरह से ये गुणकारी सिद्ध हुआ है। तो दोस्तों, आज उनमें से मैं एक आपको आयुर्वेदिक प्रयोग बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, हम डायबिटीज़ में भी आंवले का प्रयोग कर सकते हैं। नियमित रूप से दोस्तों इसका सेवन बहुत गुणकारी है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको चाहिए आंवले का चूर्ण और रस। तो दोस्तों, सबसे पहले आप आंवले को लेकर इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके इसे अच्छी तरह से सुखा लें। सुखाने के बाद दोस्तों इसका आप बारीक चूर्ण बना लें। चूर्ण बनाने के बाद दोस्तों आप आंवले के चूर्ण में आंवले के रस को लेकर इसकी 20 से 22 बार भावनाएं दें, यानी कि चूर्ण में आंवले के रस को मिलाकर इसे बार-बार छाया में सुखाते रहें। ये लगभग दोस्तों आपको 20 से 22 बार करना है। इसके बाद इसे किसी, किसी भी एक शीशी में भरकर आप इसे रख लीजिए। तो दोस्तों प्रयोग कैसे करना है, जो ये चूर्ण बन गया है इसकी आप 1 से 3 ग्राम की मात्रा को समान मात्रा में मिश्री मिलाकर सुबह शाम सेवन करें। तो दोस्तों इसके नियमित रूप से सेवन करने से कुछ ही दिनों के पश्चात रोगी डायबिटीज़ के रोग से बिल्कुल मुक्ति पा सकता है। तो दोस्तों बहुत ही साधारण है पर बहुत ही गुणकारी है, आप भी इसका अवश्य ही लाभ उठाएं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you.